दोस्तों नमस्कार, अस्सालावालेकूम, सस्रीयकाल, एक बार फिर से स्वाकते आपका मारी यूटूब चैनल पर, और दोस्तों आज हम एक पूरी तरह से नहीं सीरीज शुरूर कर रहे हैं, और बहुती जबरदस सीरीज शुरूर कर रहे हैं, वो है Voice of On Passive, The Indian Talk Show, तो मतलब यह अभी तक आप देखने होंगे कि यह On Passive के बहुत जगा पर शो हो रहे हैं, बहुत सारे आप देखेंगे, पॉरें में कि हो रहे हैं, हम पहली बार है हिंदी में यह आप सुनने को मिलेगा, The Talk Show, तो इसमें आपको बहुत मज़ा आने वाला है दोस्तों, मैं हूँ Zawir Jaf और इस वक्त आप मेरे चैनल पर हैं, Zawir Jafri हो, मैंने जो जॉइन किया था, तो उससे पर्ले थोड़ा सा मेरे बारे में बता दूँ, मैंने जॉइन किया था, इसको जो ओन पैसिप को वो है, जो पैड आईडी जो मैंने फाइनली कीती, वो थी, मेरी 10 नवंबर 2020 को मैंने से जॉइन किया दोस्तों, और बहुत ही मज़ा आ रहा है, बहुत ही इंजॉइ कर रहा हूँ, लगवत चार महीना आज कंप्रीट मैंने कर लिया है, और काफी जबरदस मुझे लगा है, और आज हमारे साथ कुछ शक्स को हम हर बार इन्वाइट करेंगे, उसमें से एक सास ह हमारे हैं, जिन से मिलके मैंने शोर शुरू किया है, वो है डॉक्टर इद्रीस मोधी साहब, जिनके बारे में जितना परीचाहदू, वो कम है, लेकिन वो फुद हमारे साथ जुड़ जाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि वो किम तरह से देखिए हम आ रहे हैं, तो आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं, इद्रीस मोधी साहब, तो देखिए मैं आपको एड़ कर रहा हूं, वेलकम सर, वेलकम इद्रीस मोधी साहब, जिनके बहुत मदलो के लिए हैं, जिनके समी में सुना ही है बहुत सो लोगन आपको सुना है शायद ही ऐसा कोई वेबनार हो जिसमें इद्रीस मोदी सर नहीं आते हो और उसके बिना मतलब मान सकते हैं कि और पैसिव अरूरा सा लगता है उनका जो भी वेबनार होता है इंडिया का या इंडिया के बाहर भी शायद ही ऐसी कोई कंट्री हो जहां पर सर नहीं आते हो तो हमारी खुशकिस्मत ही है कि सर हमारे साथ आज जुड़े हैं और सर को पांच मास्याओं का नॉलेज़ वेबनार है आयवेड के बहुत बड़े डॉक्टर है ज्यादा उसे बोलूंगा नहीं उनके बारे में और वो खुद ही बताएंगे तो सर मैं आपसे जानना चाहूगा आप कम्प्रीट आपके बारे मताएं आप कहां से हैं आप तो यह से जोग जानते हैं कि आप इंडिया से लेकिन कहा पे हैं कुन से स्टेट से हैं, कुन से शेहर से हैं और आप सर करते क्या हैं आप तुदी बदाएंगे तो बहुत बढ़िया होगा तेंक यू जविर भाई और बहुत-बहुत आपका थैंक्स बोलता हूँ कि ये शो कुछ काइड करा है हमने और अभी तक हमने बहुत सारे शोज देखे बाहर कंट्रीज के, लेकिन इंडिया का कोई भी ऐसा टॉक शो नहीं था और ये हम लोग का एक बहुत का जाएक एक गोल्डन आपरचुनिटी हमें मिली है कि हमों इंडियन लीडर्स को हाइलाइट करें और इसके लिए मैं थैंक्स करता हूँ गुष्मिंदर सर का और बाकी हमारे MC मेंबर्स का जिन्हों ने इस शो को शुरू करने के लिए मोटिवेशन दिया और गाइडेंस दिया गुष्मिंदर सर बराबर वाच करते रहे और बताते रहे कि ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो और आज हम यह हमारा पहला शो जो है जवेर भाई मेरे साथ शुरू करना चाह रहे थे तो मैंने का ठीक है आप इन स्टार्ट करतें और इसके बाद नेक्स जो भी हमारे लीडर्स होंगी उनको हम बलाते रहेंगे तो जवेर भाई थैंक यू वेरी मच और सबसे पहले हम दोनों मिलके हमारा जो स्लोगन है वो हम बोलेंगे और स्टार्ट करेंगे है वी आर इनिट टो इनिट इनिट टो इनिट इनिट टो इनिट येस और अब मै अपने बारे में बताना चाहूंगा मेरा नाम है डॉक्टर इद्रीस मोदी और मैं भुपाल मद्यपरदेश इंडिया को बिलॉंग करता हूँ भुपाल कैपिटल है मद्यपरदेश का और यहाँ बहुत सारी जीलों की नगरी कहा जाता है इसको बहुत सारी जीले हैं यहाँ पे, बहुत ही कुपसुरा सिटी है, ग्रीन सिटी है, और कैपिटल मद्यप्रदेश का बोपाल है, लेकिन इंडिस्ट्रियल कैपिटल यह बिजनस कैपिटल जिसको का जाए, वो इन दोर है, तो हम दोनों ही कैपिटल में हैं, जवेर भाई जो है, वो बिजनस कैपिटल में हैं, और मैं कैपिटल अफ मद्यप्रदेश में हूँ, तो मैं इस अउन पैसे बिजनस में, अपने बारे में पहले मैं बताओं कि मैं हर्मल और नेच्रोपेथी में डॉक्टर हूँ, पिछले 20 साल से मैं इस फील्ड में हूँ, और मेरा की रेमिडीज के बारे में बताते हैं, तो जविर भाई, मैं अगर ये कहूं कि आन पैसे में किस तरह से मैं आया और कहां से शुरुआ हुई, तो ये एक साल पुरानी स्टोरी है मेरी, कि मैं ये अपने जो जस्वन सिंग जसी हैं, इंडिया लीजर हमारे, जो ग्रेट अप साल पर पहले कॉंटक किया था, और क्योंकि हम लोग पहले भी कहीं बहुत सारे MLM बिजनस में स्टार्ट में काम कर चुके थे, तो उन्होंने मुझ से कहा कि डॉक साब ये एक कंपनी आई है, अमेरिका की कंपनी है, और इसमें Artificial Intelligence के प्रोड़क्स हैं, तो मैंने उन से कहा कि जसी वाई देखिए, मैं तो ये सारी चीज़ों को नहीं जानता, क्योंकि मैं तो प्रोड़क्स हूँ और मैं हेल्फ प्रोड़क्स हैल्फ फिल्ड में ही काम करता हूँ, लेकिन मैं ये चीज़ जो है, ये नई है, और फिर मैंने उसके बाद जाला ध्यान नहीं दिया, फिर एक दो महीन के निकल गये और फिर कहते हैं ओपर से जब कोई आता है, ओपर आल्ला से जब कोई मेसेज आता है, तो वो असका वो आidée क्या ही रहता है, मतलब उसको रोब नहीं सकता और तो जो को एदिर मैं तो मैं गाँ ये ये ओज़ जाँ गजए делает मैं इसके मैं गए तो मैं सोचने रगा कि यह जसी का में फॉट क्यों आया तो मैं सोचने जसी ने मुझे कुछ बिजनस के बारे में बताया था मुझे इसके बात करना चाहिए तो मैं ने लगबग 10 बचे तक सुबह वेट किया क्योंकि मैं बहुत ही ज़ादा एक्साइट था मुझे लग रहा था कि अंदर से मेरे कोई आवाद आ रही है कि इसके बारे में पूछना चाहिए मैंने दस बचे फोन किया जस्वन सर को और उनसे पूरी डिटेल्स दिया उन्होंने बोला कि सर यह तो आपने को मैंने जब बताया था जब तो स्टार्टिंग था और अभी तो एक लाग से उपर लोग जाइन हो चुके है मैंने कोई बात नहीं मुझे आप बताये डिटेल्स उन्होंने मुझे डिटेल्स दी वेबसाइट दी कुछ वीडियो बताया उन्होंने और मैंने उस सारे चीज़ों को स्टेडी किया और फिर मुझे लगा कि नहीं यह बिजनस जो है यह क्योंकि मैं अपने डॉक्टर के प्रोफेशन में लोगों को ट्रीट्मेंट दे सकता हूँ लेकिन क्या है कि अगर मुझे आदमी को फाइनेशियल फ्रीडर्व देना है तो वो मैं हर्बले निच्टर्वपती से नहीं जे सकता क्योंकि देखे ट्रीट्मेंट तो पेशन कहीं भी करा सकता है बहुत सारे डॉक्टर्स हैं लेकिन यह जो चीज़ है कि आदमी को फाइन मुझे लगा कि नहीं आउन पैसिव में यह चीज पॉसिबल है और मैं आउन पैसिव के थूरू लोगों को फाइनिशल फ्रीडम दे सकता हूं तो फिर मैंने आउन पैसिव को जॉइन किया जॉइन करने के बाद मैं फिर बहुत ज्यादा एक्टिव राइसके अंदर बहुत सारे मैंने आर्टिकल्स लिखे बहुत सारी स्टोरीज तकी और इसके बाद दो पीन महीने बाद मुझे एलसी में आने का भी चांस मिला, एड़ सर का बहुत बहुत थैंक यू, बोलता हूं है कि उन्होंने मुझे एलसी के लिए चांस दिया, और आज मैं एलसी मेंबर, इंडिया में हर जितने भी फांडर्स हैं, वो लोग मुझे स हल्प ले सकते हैं, और मैं विशा कोशिश में रखाऊंगी, जतना मेरा टाइम मैं आन पैसिव को दे तक हूं, तो फॉसित है तो दे सकता हूं मैं, तो मतलब कुल मिला के गॉट का गिफ्ट भी बोल सकते है बल्कुल 100% sergeant bank ärasome मैं बने का वो जानना चाहते है कि जो नए लोग आते है predict तो इसमें आप बता सकते हैं कि on passive का future क्या है cherche कि पगने नहीं लगा भी देख रहे होंगे तोने जले कि जो पुराने उन्हें तो पता है on passive में बड़े safe है वो लेकिन जो नहीं लोग आना चाहते हैं तो इसमें future क्या है on passive का थोड़ा सा बताएंगे ज़र अपने शब्दों है देखिए on passive कोई business नहीं है मैं पहरे बता दूँ यह कोई mlm नहीं है यह ना cryptocurrency है ना यह money rotation है यह अलगी तरह का financial revolution है जिसके अंदर के win-win situation है जैसे के हमारे CEO एच मुफारों बोलते हैं कि we are in it to win it या cat home तो यह सारे जो चीज़ हैं यह बताती हैं कि on passive जो है यह आने वाले time में एक world के अंदर एक revolution लाने वाला है लेकि इसके अंदर जो भी आदमी आता है वह 100% success होता है चाहे वो कुछ कर पाए यह नहीं कर पाए अभी तक क्या होता था है कि हम लोग जैसे दूसरी company's में थे दूसरी company's में क्या होता था कि जो ऊपर के लोग थे वो success होते थे बात में जो आदे थे वह लेकिन यहां ऐसा कितनी इंकम आएगी क्योंकि इस टाइप से इसको डिजाइन किया गया है, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, इसके अंदर प्रोड़क रखे गया है, साथ में जो कैलकुलेशन्स हैं, वो भी आर्टिफिशल इंटेलिजेंस ही होंगे सारे, तो हर आदमी को विन्विन सिचुज जाने से इसके अंदर, इसके अंदर कहीं ये नहीं है कि कोई आगे रह गया ये पीछे रह गया हर आदमी को इसमें इंकम आ नहीं है, चाहे वो इसमें लोगों को जोड़ पाए, नहीं जोड़ पाए, सब बराबर हैं इसके अंदर, सारे लोग बराबर हैं, और दूसरा ही ह कि इसमें कहा जाए तो कोई अप लाइन डाउन लाइन ये क्रॉस लाइन ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि यह पूरा एक एक पूरा एक फैमिली टाइप बिजनस है जिसके अंदर हर आदमी एक डूसरी की मदद करता है जिसमें ऐसा कुछ नहीं है कि मेरा ग्रूप है तो मैं इसकी को नहीं करूँगा सारे लोग एक दूसरी को मदद करते हैं तो फ्यूचर में जब लोगों के पास पैसा आएगा तो सुसाइटी को भी अप्लिट करेंगे लोग जैसे मेरा एक ड्रीम है कि मैं कैसा बहुत बड़ा नेच्रोपेटी सेंटर बनाऊँगा जहां पे मैं पेश कि आने वाले दिन में देखने को मिलेगी कई अलग-अलग जो फाउंडर से वो अलग-अलग फील्ड में अपना-पना काम कर रहे होंगे डाउट नहीं है ना सब्सक्राइब जो फाउंडर पॉजिशन अभी जो मिल रही है वो अगर आदमी ले ले लेता है तो उसको फिर लाइफटाइम वो इनकम मिलना है लेकिन एक बार जो फाउंडर पॉजिशन क्लोज हो गई तो फिर वो ऐसा कंजूमर या कस्टमर आएगा तो वो एक अलग डिफरेंट पिक्चर होगा वो अलग डिफरेंट पिक्चर होगा लेकिन अभी हमारे पास चांस है कि जितने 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 ज लोग जो भी देख रहे तो जादा-जादा लोगों को अपने जितने भी पहचान के लोग हैं उनको लाने की कोशिश कर यहां पे और सर मैंने आपका एक अच्छी चीज़ देखिए मैंने आपका लगपक हर जो वेबनार देखा है और उसमें एक खास बात होती है खास कर जो ह हमारे इधरी सर हैं की सबसे अचीची खास बात है इनके जो मैसेजिस होते हैं जो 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 जिना जवरदस्त होता है की मतलब amazing होता है जो story होती है वो लोग सुनने के लिए बेताव होते हैं सर एक बहुत ही अच्छा message कोई बहुत ही अच्छी story कुछ हमारे साथ share करेंगे तो बड़ी खुशी होगी होगी है बिलकुल बिलकुल सर पहले तो मैं यह बोलूगा के ash मुफारे जो है वो उनको मैं बोलता हूँ king of gifting वो आदमी वो कुछ अलगी type का है मतलब मैंने ऐसा आदमी आज तक नहीं लेगा जिन्दगी में जो एक दुनिया के एक कोने में हजारों किलो मीटर दूर बैटके और पूरा मैनेज इंडिया में अपने आफिस को कर रहे हैं आज तक वो इंडिया नहीं है लेकिन इतना जबर्दस management है कि यहां बैटके उनको सब मालूम है क्या हो रहा है किस तरह से हो रहा है सारी चीज़े हो है जैसे वो ऑफिस में बैटके बात कर रहे हैं यह प्रोड़क्ट वो प्रोड़क्ट यह सारी चीज़ें यह वहां के एक स्टाफ का नाम जबकि हजार से उपर स्टाफ है तो इतना बड़ा स्टाफ वहां से बैटके मैनेज करना तो ग्रेड एक ग्रेड ग्रेड कि कि मैं अगर पूरा सोबां से शाम तक बताता रहां तो खतम नहीं हो घासे Aleman week पी मैंने एक स्टोरी में डाली थी एक बार क्या है कि माहती है वह क्रोशियो क्रोश्यो बना रही होथी क्रोशियो होता रा जो एमरोड्री जिसको बोलते हैं वो एमरोड्रिकर रही आपने देखा हुगा एक रिंग होता है कर दो पिछ भी नहीं नहीं तो क्या होता है मां अपने सारा मैस इतने सारे यह दोड़ा है बॉरे और और कुछ ब्राइट कलर और लाइट कलर और ये सारी चीजे तो मा गुलती के बिटा अभी आप खेलने जाओ जब आपके वापस आओगी फिर मैं आपको समझाओंगी। तो बच्छा चड़ा जाता है। जब वो खेल के वापस आता है तो मा अपना अप्राइड्री जो है वो कम्प्लीट कर चुकी होती है और वो इतना ब्यूटिफुल होता है आगे से उसमें संसैट होता है प्लांट्स होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, सारी चीज़े होती है तो वो पच्छा देखते होता है वाँ मा इतना ब्यूटिफुल तो सर क्या है कि आउन पैसिव भी जो है एमरोइड्री की तरह है काजा एक क्रुशल है, एश तरह है वो अभी उसको बना रहे है एश को एमरोइड्री कर रहे हैं हमारे लिए लेकिन अभी जब हम उसको देखते ना पीछे से तो हमें बहुत सारा मैस दिखता है और यार अभी तो प्रोड़क नहीं आए अरे अभी तो कब होगा सॉफ लॉंच अरे अभी तो फराना अभी तो वेबस बहुत बढ़ी है लेकिन आए अदो बहुत बढ़ी है तो यह बहुत बहुत अच्छी बात है और जो एदरीश मोहिश सर की वह रखाई थे ना लस फेल एक है और जी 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 तो लास्ट अभी नवंबर 2020 में हुआ था दिसंबर में तो वहाँ पर सर की खुश्किस्मती थी कि वहाँ पर हैदराबाद में वो विचा चुके हैं हम भी करस रहें उस चीज़ को कि हम भी महां तक पहुँचें विकिर उसके लिए आसान नहीं है जाना उसके लिए बहुत सारी चीज़े होती हैं जैसा इदरीफ सर वहाँ गये थे सर थोड़ा सा हैदराबाद का एक्स्पिरियंस बताईएगा प्लीज जो आप गये थे लास्ट है बिल्कुल बिल्कुल सर सर देखिए क्या है मैं आपको बताओ तो मैं यहां थोड़ा थोड़ा इंट्रोड़ा सब का दूँगा तो सबसे पहले तो हमारे गुश्विंदर सर है कैनेडा में है ना मैं कहता हूं कि एश के इतने करीब है कि शायर एश से उनकी डेली बात होती है और एश उनकी हर बात को सुनते हैं तो हर बात पर उनकी तो मैं तो नहीं बोलतो हूं गुश्विंदर सर एश मुफारा सर के ट्रांसलेटर है मतलब एग्जेक्ली वो ट्रांसलेट कर देते हैं बस तो और सुपर इंटेलिजेन सर सुपर इंटेलिजेन और उनकी बात अगर आप संडे के सेशन में सुनोगे कोच्छन आंसल में तो मतलब इतना क्लियर वो हर चीज़ को बोल देते हैं कि उसमें कोई मतलब कुछ डाउट रहते ही नहीं है माइट के अंदर तो वो हमारे ग्रेट अपलाइन है जिन्होंने जसी सर को स्पॉंसर किया इंडिया में शुरू किया बिसनस और उनके थूरू इंडिया में ये फाइनिचर रिवोलुशन आया तो उनको तो हमारी पीडियां से पीडियां भी मतलब भूल नहीं पाएंगी उन्लों को जस्वन सर और गुर्षमिंदर सर हैं कि कोई भी उनसे बात करता है तो बस उसको ऐसा लगता है जैसे कि का उनके उनके उनकी मूँ से फूल जड़ना है फूल ऐसी बात करते हैं इतनी समझा के बात करते हैं इतने अच्छे से बात करते हैं, तो यह दो परसिनलिडीज जो हैं, इनोंने इंडिया के अंदर, इंडिया को एक नया, क्या मुझत हैं, नया रूप देने का, इनोंने जो प्रन उठाए, और एक यह इनोंने, जो एक बीड़ा उठाए, कि इंडिया में हर आदमी की लाइफ में हम खुशिया लाएंगे और वाकशी में ये लोग उसी उसके उपर चल रहे हैं और उसी पर अमल कर रहे हैं तो मैं बहुत है जो इंडियन कर्केट प्लियर है सचिन और सहवाग वाली जोड़ी है इसकी बिलकुल सब्सक्राइब पुर उन्हों हो मांगी रामसर का मांगी रामसर ही आगरेट पर सॉनिटी इड़ेट उन्होंने इतनी बड़ी टीम इतने कम टॉम्स्टाइम में खड़ी गरी एग और ही जगा वह एकी जगह रहते हैं देविलाद सर भी बहुत ही ब्रिलियंट आदमी है इसके बाद मैं नाम लूँगा नीरज दल्वी सर का नीरज दल्वी सर इस एक्सिलेंट मैं वो पूरा दिन उन्होंने डिवोट किया हुआ है वो बोलते हैं मेरी ऑन पैसिफ ने शादी हो गई है तो वो पूरा द लगे रहते हैं ऑ्ल मैसिं के लिए हैं लोगों की कौरीज सॉल्व करने के लिए सर छारी जिज़ें इसके बाद अगला नाम में लूँगा कौशिक पांडिया जी कोरा मेलेजमेंट देखते हैं हम लोगों का इंडिया का कूरा किस तरह से वेबिनार को और्गनाईस करना है किस तरह से किसको लिना है क्या करना है कि कोई कौरीज होती है किसी को कोई है चाही होती है कोशिक पांडियजी इवर रेडी इसके बाद केड़ी शुकला केड़ी शुकला वो आदमी है कि जिनकी आपने वेबिनार सुन लिया तो आप अगर कोई बहुत ही ज्यादा डी उसका राने की रहोती नहीं हर आदमी जानता है उनको देने इसको डियंगी को इसला हीरो हीरो सुपर हीरो है हमारे वे सुपर हीरो उनको बोलने में परफेक्ट हैं उनको वीडियोस बनाने में परफेक्ट हैं सब चीज में वो परफेक्ट हैं और इसके बाद जो हमारा जो अगले जो हैं, वो हैं हमारे अपने क्या बोलते हैं, वंधना मेडम है, डेली से, मूर्ती सर हैं, साउट से, इसके बाद अभी जो नए L.C. लीडर्स आएं, नए L.C. मुकुन काबरा जी है, योगनी मेडम है, ये लोग जो हैं नए L.C. लीडर्स अभी जो हमारे इसमें शा सारे इंडियन में नाम लेहीं लिए हैं और सबी हो गए लगबर तो यह सारे लोग हमारे साथ वहां थे इसमें राजीर सर भी है? कहां इस्टैबलिश है कौन-कौन से कंपनी के पास लाइसेंस हैं सारी चीज़ें मतलब वो सुपर हैं वो भी उनका भी हर चीज़ में और उनका जो बताने का तरीका होता है वो इतना परफेक्ट होता है कि वो बिलकुल हर आजमी को समझ में आ जाता है तो ये सारे लोग हमारे साथ नमहां थे इसके बाद साउथ के हाड़ी जैसे के जीवी राउ सार हैं गुरु राज सार हैं रेड़ी सार हैं ये सब लोग कमल जी सार यगानोई नाम छीरिजीं पर उप्यूचरuch पर हम साउट के बहुत अच्छे-च्छे जो है, लीडर्स को ला नहीं पातें. तो फ्योचर में, आप वीडियो देख रहे हैं, जो talk show देख रहे हैं, उनझे की बोलेंगें की future में हम, future में यहाँ पर जो साउट के भी बहुत अच्छे-च्छे लीडर्स उनको भी लेकर के आएंगे साथ में जो पॉरेंट के भी आपड़ी लीडर्स रेखते हैं और वो भी आएंगे और सबसे अच्छी बात यह होगी कि हम उनका हिंदी ट्रान्सलेशन भी करेंगे इद्री अको होगी कि हमारे सारे बड़े-बड़े यह शोरू कर रहे हैं तो अगली बात से जब भी हमारा शो होगा तो उसमें एक extra guest भी आएंगे सारा उन के बारे में होगा तो आप लोग को यह पता चलेगा इसमें कि यार देखिए कि यह on passive कितना बड़ा नाम है यह चोटी मोटी कंपणी नहीं है यहाँ पर तिर्फ इंडिया नहीं USA नहीं केरेडा नहीं आपर सारी जो भी वर्ल्ड की टॉप कंट्रिया हैं वहाँ के लोग यहाँ पर आए हैं और कितने अच्छे अच्छे लीडर्स आए हैं मतलब आप देखेंगे कई यंग इदिया भी कई लीडर्स को आगे किया और एस सर की जो सबसे खास बात है मैंने हमेशा नोट किया पिछले वीडियो में बताया था कि एस सर को मैंने देखा है कि लेडियो को बहुत आगे ले जाना चाते हूं आप देखेंगे एस सी मेंबर में में लेडियो आई थी बहुत सारी लेडियो को उने लाया तो यह बहुत बड़ी बात है मतलब हमारी जो कम्मुनिटी है ओन पैसिव की वो फ्यूचर में इतनी कि हम उसका चल्फना भी नहीं कर सकते है शाहरा इतनी बढ़ी होने ओने वाली र Buffered सर में सही बोरहा हो MR utler usb howl बिलकुल बिलकुल जवेर सर बिलकुल सही बोला आपने और liely मैं थेंक्स आपका भी करता हूँ कि अपने इतना मेहनत करके इस सारी चीज को सेट किया और आपने ये एक आपका पहले से बहुत टाइम से आप इस चीज़ को बोड़ रहे दें के सर इंडियन टॉक शो शुरू हो इंडियन टॉक शुरू हो और आप वैसे भी बहुत अच्छे वीडियो बनाते हैं सर और डेली कोई ने कोई वीडियो मुझे आपका किया जाने से आपको बहुत जाना चाहिए वहाँ पर बिलकुल आप भी जाने से और हमें काफी सारी चीज़े जानने को मिलेंगी बिलकुल सर आप जैसे देखिए लीडर है तो सपोर्ट जो इतने अच्छे अच्छे लीडर से हैं उन्हें सुनते हैं हम कई सालों से देख रहे हैं हले कि मैं तो नौमबर में जॉइन हुआ मुझे जादा टाइम नहीं हुआ लेकिन बहुत अच्छा लगा कोई डाउट न दोस्तों और इसको अपने तरीके से सही तरीके से समझिए और on passion में आईए और इदरी सर और हम आगे continue बने रहेंगे लगाकार शो में उसका एक दिन पहले आपको message आयागा और बहुत बड़े बड़े लोग अभी आने वाले हैं अभी तो शुरुआत की है हमने सिर्फ और इदरी सर का support रहा तो बहुत चल्दी अब हम आपके सामने जो बड़े बड़े लीडर से पूरे all around the world से सारे लीडर्स को यहाँ पर लेके आएंगे और आपको यह सब से अच्छी बात यह है कि सब हिंदी में मिलने वाला है सब translate यहाँ पे हिंदी होगी तो आपको बिलकु पहले से कई विलेडियर लोग हैं इसके अंतर जो जोईन है और कई जो डॉक्तर इद्री साब जैसे कई बड़े-बड़े डॉक्तर है किरंचार जैसे डॉक्तर है बिल विलियम जैसे जो अल्रेडी बहुत बड़े-बड़े डॉक्तर है फिर भी all passive को कर रहे है तो हम एक common आज भी को क्यों इस चीज की जरूरत नहीं है तो यह सोचने वाली बात है तो दोस्तों अच्छा है आज का सर आपने बहुत जबर्दस्त पहला हमारा शो रहा और अगली टाइम से नेक्स टाइम से सर हम दोनों बड़े और भी बंदे जो लीडर से हो लाने वाले है और उनका ऑनपैसिव को क्या फ्यूचर है और वो लोग ऑनपैसिव को किस तरह से लेते हैं अगनी लाइफ में यह सारी चीज़े हम लोगों के साथ डिसकुस करेंगे वन बाई वन हम जो हमारे जो ग्रेट लीडर्स हैं उनके साथ हम स्कार्ट करेंगे और पहला शो हम परता शो होगा तो दोस्तों आप इसको बिल्कुल वेट करें इसके लिए यह लगबग वीक में हम दो से तीन लोगों को लाने कुछ करेंगे के ले क्या हैं और उनके बारे में हम सुनें उनके बारे में जानें और अपने आपको मोटिवेट करें तैंक यू बिल्कु ज़ तो आप अप्री टीम में प्रमोट कीजिए इस शो का नाम भी बता दीजिए हाँ हमारे शो का नाम जैसे आप नीचे देख रहे हैं चल रहा है कि वाइस ऑफ और पैसिव बतब इंडियन टॉक शो फस्ट टाइम पहली बार ठीक है तो आपको बहुत मज़ा आएगा दोस्तो और सर इदरी सर नेक्स्ट वीडियो के लिए हम पुरी तरह से तैयार हैं बस जैसी गुशी उंदर सिर्किया से हरी जंगदी मिली तो आपके लिए बहुत बड़ा वीडियो एक सामने वाला है तो दोस्तों गाइस बैदे थैंक यू वेरी माच इदरी सर थैंक यू वेरी माच हमारे साथ है लेकिन अगा एले बार साफ हमारे शोव में बने रहेंगे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद सर थैंक यू थैंक यू we are in it to win it to win it